हेलो बच्चों, आपका हमारे YouTube channel ideal Dev classes में स्वागत है। आइए आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका विषय हिंदी कक्षा चौथी। बच्चों, ये पुस्तक आपको मध्य प्रदेश राज्य शिक्षा केंद्र भोपाल द्वारा दी गई है। इसमें हम लेके आए हैं आपके लिए पाठ सत्रह, अमर शहीद भगत सिंह। क्या है पाठ सत्रह का नाम? अमर शहीद भगत सिंह। तो इसमें देख सकते हैं हम अति लघुत्तरीय प्रश्न। क्या है अति लघुत्तरीय प्रश्न? मतलब बहुत छोटे प्रश्न। तो प्रश्न पहला देखेंगे हम, भारत माता की आज़ादी का दीवाना कौन था? प्रश्न क्या है? भारत माता की आज़ादी का दीवाना कौन था? तो उत्तर देखिए, भारत माता की आज़ादी का दीवाना भारत माता का सपूत अमर शहीद भगत सिंह था। कौन था? अमर शहीद भगत सिंह था। यहाँ आपका पहला प्रश्न कंप्लीट होता है। प्रश्न दूसरा देखते हैं। प्रश्न दूसरा है, भगत सिंह को दिन का चैन और रात की नींद क्यों नहीं आती थी? क्या है प्रश्न? भगत सिंह को दिन का चैन और रात की नींद क्यों नहीं आती थी? तो उत्तर देखते हैं, क्योंकि इसलिए नहीं आती थी क्योंकि भगत सिंह को भारत माता की परि पराधीनता बेचैन करती थी। यहाँ आपका प्रश्न क्रमांक दूसरा कंप्लीट होता है। प्रश्न क्रमांक तीन देखते हैं। प्रश्न क्रमांक तीसरा है, जीवन का क्या अनर अर्थ है? यहाँ आपको गलत शब्द दिया है, हमें शुद्ध वर्तनी में लिखना है ना। सूर्य प्रकाश देता है। रेखांकित शब्दों को शुद्ध वर्तनी में लिखनी, शुद्ध वर्तनी में लिखिए। तो देख सकते हैं हम उत्तर, अर्थ को क्या लिख सकते हैं हम? अर्थ। प्रकाश को क्या लिख सकते हैं? सही प्रकाश। यहाँ आपका प्रश्न क्रमांक तीसरा कंप्लीट होता है। प्रश्न क्रमांक चौथा देखते हैं, लघु उत्तरी प्रश्न। प्रश्न है, शहीद भगत सिंह ने कौन कौन सी कसम खाई थी और क्यों खाई थी? भगत सिंह ने कौन कौन सी कसम खाई थी और क्यों खाई थी? तो उत्तर देखिए, शहीद भगत सिंह ने स्वदेश को आज़ाद कराने की कसम खाई थी क्योंकि उन्हें देश की पराधीनता स्वीकार नहीं थी। उसे क्या था? पर मतलब देश की पराधीनता स्वीकार नहीं थी उन्हें। प्रश्न क्रमांक चौथा कंप्लीट होता है। प्रश्न क्रमांक पांचवा है। प्रश्न क्रमांक पांचवा है आपका, आज़ादी भारत माता और सपूत इन शब्दों में, शब्दों के आधार पर एक एक वाक्य बनाइए। इस पे एक एक वाक्य बनाना है हमें। आज़ादी और भारत माता और सपूत इन शब्दों में एक एक वाक्य वाक्य बनाना है। तो उत्तर देखते हैं, आज़ादी से हम क्या वाक्य बना सकते हैं? आज़ादी सबका जन्मसिद्ध अधिकार है। आज़ादी क्या है? सबका जन्मसिद्ध अधिकार है कि सब लोग हंस सकते हैं अपनी मर्जी से, इधर उधर घूम सकते हैं, अपने काम कर सकते हैं। सबको अपनी आज़ादी पसंद होती है ना, इसलिए हम क्या बना सकते हैं वाक्य? आज़ादी सबका जन्मसिद्ध अधिकार है। दूसरा देख सकते हैं भारत माता, इसका क्या वाक्य बनेगा? हमें भारत माता की सेवा करनी चाहिए। तीसरा देखते हैं सपूत। सपूत का क्या वाक्य बन सकता है? सपूत के पैर पालने में नजर आते हैं। ठीक है, यहाँ आपका प्रश्न क्रमांक पांचवा कंप्लीट होता है। प्रश्न क्रमांक छठवां देखिए, आपकी शाला में 15 अगस्त और 26 जनवरी के दिन कौन कौन से नारे लगाए जाते हैं? आप सबके स्कूल में 15 अगस्त और 26 जनवरी की झंडा फहराया जाता है और नारे लगाए जाते हैं, तो कौन कौन से नारे लगाए जाते हैं हम लिख सकते हैं। तो देखिए उत्तर, उत्तर है हमारी शाला में 15 अगस्त और 26 जनवरी के दिन भारत माता की जय, जय हिंद, अमर शहीदों की जय आदि नारे लगाए जाते हैं। यहाँ आपका प्रश्न क्रमांक छठवां कंप्लीट होता है। प्रश्न क्रमांक सातवां देखते हैं, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। प्रश्न सातवां है, देश की आज़ादी में हुए शहीदों में से किसी एक शहीद के बारे में अपने भाव लिखिए। तो उत्तर लिखिए, देख, देखिए उत्तर आपका क्या है, रानी लक्ष्मीबाई। क्या है आपका उत्तर? रानी लक्ष्मीबाई। पहला है इसमें रानी लक्ष्मीबाई, जिन्हें हम झांसी की रानी कहकर भी बुलाते हैं। हम रानी लक्ष्मीबाई को झांसी की रानी कहकर भी बुलाते हैं। दूसरा लिख सकते हैं हम, रानी लक्ष्मीबाई का नाम मणिकर्णिका था। उनका नाम क्या था? मणिकर्णिका था। तीसरा लिख सकते हैं, लक्ष्मीबाई का जन्म 19 नवंबर 1855 में काशी काशी नगरी में एक मराठा ब्राह्मण परिवार में हुआ था। ठीक है, चौथा देखते हैं, चौथा वाक्य क्या बना सकते हैं, रानी लक्ष्मीबाई के पिताजी का नाम मोरोपंत तांबे और माताजी का नाम भागीरथी बाई था। पांचवा वाक्य बना सकते हैं, रानी लक्ष्मीबाई बचपन से ही युद्ध कला में निपुण थी। उन्हें घुड़सवारी, तलवारबाजी और तीरंदाजी बहुत अच्छे से आती थी। यहाँ आपके पांचों वाक्य कंप्लीट होते हैं। अब इसी पाठ के अंतर्गत मूल्यांकन दिया हुआ है तेरह, देखते हैं मूल्यांकन। इस मूल्यांकन के अंतर्गत है अति लघुत्तरीय प्रश्न। प्रश्न पहला है इसमें, हम नारे कब लगाते हैं? हम नारे कब लगाते हैं? तो उत्तर है पंद्रह अगस्त और छब्बीस जनवरी के दिन। ठीक है, दूसरा प्रश्न देखते हैं, लघु उत्तरीय प्रश्न, आज़ादी का क्या मतलब होता है? अपने शब्दों में लिखना है। आज़ादी का क्या मतलब होता है उसे अपने शब्दों में लिखना है। तो उत्तर लिख सकते हैं हम, आज़ादी का मतलब पूर्ण रूप से स्वतंत्र होना है, अर्थात किसी भी रूप में आप पर किसी का नियंत्रण ना हो। मतलब आपके ऊपर किसी का नियंत्रण ना हो, आपको कोई डरा धमका नहीं सकता। ठीक है, आपका यहाँ पर दूसरा प्रश्न कंप्लीट होता है। तीसरा प्रश्न है दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। तो प्रश्न तीसरा देखते हैं, सरदा, सरदार भगत सिंह से आप क्यों प्रभावित हुए, उसे अपने शब्दों में लिखिए। उत्तर लिखिए, भगत सिंह भारत माता के एक महान सपूत थे जो मातृभूमि की रक्षा के लिए हंसते हंसते फांसी पर झूल गए। भगत सिंह हंसते हंसते फांसी पर झूल गए और उन्होंने एक इतिहास बनाकर देशवासियों के लिए मातृभूमि की रक्षा हेतु बलिदान का रास्ता खोल दिया।
हम सब भारतवासी उसके अद्भुत बलिदान को याद कर प्रभावित हुए हैं। उनके ऐसे बलिदान को देखकर या सुनकर हम बहुत प्रभावित हुए हैं। यहाँ आपका मूल्यांकन कंप्लीट होता है। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने अन्य ग्रुप में शेयर ज़रूर कीजिए।